EPISODE 7 के शुरुआत में प्रोसिक्यूटर वाले वांसू के ऑफिस पहुंच जाते हैं और उसके भाई से कहते हैं, तुम्हें फाउंडेशन के फंड्स के चोरी के लिए अरेस्ट किया जाता है। किसी को कुछ भी समझ में नहीं आता कि आखिर किसने किया है। दूसरी तरफ मिस्टर हान मीरान को बताता है, प्रोसिक्यूशन वालों को किसी ने इस बारे में टिप दी थी, लेकिन ये काम किसका अभी तक पता नहीं चल पाया है। अपने भाई के अरेस्ट होने की वजह से वांसू बहुत ही पैनिक हो रही थी। तो दोयोन उससे कहता है, हमें फाउंडेशन के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को सबसे पहले छुपाना होगा, बाद में जाकर मैं खुद ही पता करूंगा कि आखिर यहाँ पर चल क्या रहा है। वांसू दोयोन से कहती है, उसके फैमिली में उसके भाई के अलावा और कोई नहीं है। तो दोयोन उसे भरोसा दिलाता है, कहता है तुम्हारा भाई बिल्कुल ठीक होगा। उसी टाइम पर किम वहाँ पर पहुंचता है और उन दोनों को साथ में देखकर बहुत गुस्सा हो जाता है। इस तरफ मिस्टर हान योंगमिन से मिलने आता है। वो उससे पूछता है, तुमने ये सब क्यों किया? तुम्हें ये सब करने से पहले मुझसे पूछना चाहिए था। तो योंगमिन कहता है, मैं तुमसे क्यों पूछूं, क्या तुम अपना पोजीशन भूल गए हो? तो मिस्टर हान कहता है, आगे से कुछ भी ऐसा वैसा मत करना। फिर हमें प्रोसिक्यूटर ऑफिस का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वांसू अपने भाई से मिलने के लिए आई थी। वो अपने भाई से कहती है, अगर आगे से कोई भी प्रॉब्लम हुई तो तुम उन्हें बता देना कि तुम्हें ये सब कुछ करने के लिए मीरान ने कहा था, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है। तो उसका भाई कहता है, तुमने मुझसे क्या कहा था कि तुम मीरान से रिवेंज लेना चाहती हो? अब तो तुम्हें समझ में आ ही गया होगा ये सब कुछ इम्पॉसिबल है, हवाईन ग्रुप ने ऑलरेडी मुझे कंट्रोल करके रखा है। तो वांसू पूछती है, आखिर तुम इतने आराम से क्यों बैठे हो? तो उसका भाई कहता है, क्योंकि मैंने भी हवाईन ग्रुप को अपने कंट्रोल में रखा है। थोड़ी ही देर में मिस्टर हान वहाँ पर पहुंचता है। वांसू के जाते उसका भाई उससे पूछता है, ये सब कुछ योंगमिन ने किया है ना? तो मिस्टर हान कहता है, तुम्हें क्यों लगता है कि वो ऐसा करेगा? तो वांसू का भाई कहता है, आप जैसा बोलोगे मैं वैसा करूंगा, लेकिन मेरी एक शर्त है, मेरे अंडर जितने भी सीक्रेट बैंक अकाउंट्स हैं मुझे उन सारे अकाउंट्स का एक्सेस चाहिए। तो मिस्टर हान पूछता है, क्या इतना काफी होगा? तो वांसू का भाई कहता है, हमारे पास दूसरों के नाम पर टोटल 500 बैंक अकाउंट्स हैं और मेरे पास उन सारे अकाउंट्स का पूरा लिस्ट है। फिर वो पूछता है, क्या योंगमिन को ये सब पता है कि मीरान के पास दूसरों के नाम का 2 ट्रिलियन का अकाउंट्स है? ये सब सुनकर मिस्टर हान को बहुत गुस्सा आ गया था। कहता है, तुम्हें अपना मुंह खोलने की जरूरत नहीं है। तो वांसू का भाई कहता है, फिक्र मत करिए, आप बस मुझे यहाँ से रिलीज करवाइए, वरना ये सारे सीक्रेट्स बाहर आ सकते हैं। अब मिस्टर हान जैसे ही वहाँ से निकलने लगता है, इतने में वांसू का भाई पूछता है, प्रोसिक्यूशन वालों को अभी तक पता नहीं है ना कि पुलिस कमिश्नर को आप लोगों ने रिश्वत दिया है? इस बात का पूरा एविडेंस है मेरे पास। तो मिस्टर हान कहता है, तुम वो सारे एविडेंस को संभाल के रखना, यहाँ से निकलने के बाद मुझे वो सारे एविडेंस चाहिए। फिर वो कहता है, क्या तुम्हें पता है कि दोयोन मेरे ऑफिस में घुस गया था और उसने वहाँ से फाउंडेशन के सारे डॉक्यूमेंट्स चुरा लिए हैं? कहीं ऐसा तो नहीं है कि दोयोन ने ही प्रोसिक्यूशन वालों को टिप दी हो? ये सारा काम योंगमिन का नहीं है। मुझे लगा मुझे तुम्हें ये सारी बातें बता देनी चाहिए, वरना तुम्हें तो यही लगता रहेगा ये सारा काम योंगमिन का है। इस तरफ जियोन योंगमिन से पूछती है, मिस्टर हान उस टाइम पर क्या बोल रहा था? योंगमिन बताता है, उसी ने प्रोसिक्यूशन वालों को टिप दिया है। जियोन पूछती है, तुमने ये सब क्यों किया? तो योंगमिन कहता है, मुझे पता चला कि मॉम हवाईन ग्रुप का वारिस किम को बनाने वाली है और मैं किसी भी हालत में ये होने नहीं दूंगा। जियोन पूछती है, तुमने वांसू के भाई को क्यों अरेस्ट करवाया? योंगमिन कहता है, तुम्हें क्या लगता है उसकी मॉम के स्लश फंड का इंचार्ज कौन है? वांसू का भाई सारा अकाउंट मैनेज कर रहा है और रही बात उस इन्वेस्टमेंट की, तो तुम्हें उसे स्टार्ट कर देना चाहिए। मुझे अपने भाई को उसी के गेम में हराना होगा और उसके लिए मुझे पैसों की जरूरत है। फिर अगले सीन में मीरान मिस्टर हान से पूछती है, आखिर किसने प्रोसिक्यूशन वालों को टिप दी है? मिस्टर हान को पता था ये सारा काम योंगमिन का है, फिर भी वो झूठ बोल देता है, कहता है ये सब कुछ दोयोन ने किया है। इस तरफ हम दोयोन को देखते हैं, वो फाउंडेशन के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को चेक करता है तो उसे पता चलता है कि स्लश फंड को वांसू का भाई मैनेज नहीं करता, बल्कि मीरान मैनेज करती है। पूरे डॉक्यूमेंट्स पर मीरान का नाम था। इस तरफ़ मीरान वांसू से पूछती है, तुम्हारे और दोयोन के बीच में आखिर रिलेशन क्या है? मिस्टर हान के ऑफ़िस से फाउंडेशन के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स गायब है। मुझे पता चला है कि उसे दोयोन नहीं चुराया है। फिर वो उसे उनका साथ वाला फ़ोटोज़ दिखाती है और पूछती है, तुम दोनों के बीच में आखिर चल क्या रहा है? तो वांसू कहती है, मैंने ही दोयोन से कहा था कि वो मुझे डॉक्यूमेंट्स ला कर दे। और रही बात इस फ़ोटो की तो जैसा दिख रहा है वैसा कुछ भी नहीं है। तो मीरान कहती है, तुमने अपने भाई के बारे में भी नहीं सोचा? दोयोन ने वो डॉक्यूमेंट्स जाकर प्रोसिक्यूशन वालों को दे दिया। वांसू कहती है, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। मैंने वो डॉक्यूमेंट्स इसीलिए लिए थे क्योंकि मुझे उस फाउंडेशन को एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन बनाना है और इसीलिए मुझे उस डॉक्यूमेंट्स के डेटा को स्टडी करना था। तो मिस्टर हान कहता है, तुम्हें दोयोन पर इतना भरोसा नहीं करना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कि वो तुम्हारा फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा हो। ये सुनकर मीरान कहती है, हमें दोयोन को फायर कर देना चाहिए। तो मिस्टर हान कहता है, हम ऐसा नहीं कर सकते हैं क्योंकि दोयोन के पास अभी भी वो सारे डॉक्यूमेंट्स हैं। तो मीरान कहते हैं, फिर एक काम करो, दोयोन को जान से मरवा दो। ये सुनकर वांसू बहुत डर जाती है। मीरान कहती है, हमें आइडिया भी नहीं है कि दोयोन उस डॉक्यूमेंट के साथ क्या करेगा, तुम्हें उसे वो देने की क्या ज़रूरत थी। वांसू कहती है, मैं श्योर हूँ ये सब दोयोन ने नहीं किया है। तो मीरान कहती है, तुम्हें उस पर इतना भरोसा है, कहीं तुम दोनों प्यार में तो नहीं हो? तुम दोनों का फ़ोटो देखकर यही लग रहा है। अगर तुम दोनों के बीच में कुछ चल भी रहा है तो भी मुझे इस बात से कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन तुमने उसे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट चुराने के लिए बोल दिया। वो पुलिस यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट है, वो तुमसे बहुत स्मार्ट है। तो वांसू कहती है, मैं दोयोन के पास से वो डॉक्यूमेंट्स वापस लेकर आऊँगी। फिर मिस्टर हान दोयोन से बात करने के लिए आता है, कहता है, मुझे पता चला कि तुम पुलिस में थे, फिर तुम आखिर हवाइन ग्रुप में काम करने के लिए क्यों आ गए? तुम यहाँ पर कुछ ढूंढ रहे हो क्या? दोयोन कहता है, ऐसा तो कुछ भी नहीं है। तो मिस्टर हान कहता है, जो डॉक्यूमेंट्स तुमने लिए हैं ना, वो मुझे वापस कर दो। तो दोयोन हँसते हुए पूछता है, अगर मैं वापस ना करूँ तो फिर क्या होगा? मिस्टर हान कहता है, तुम्हें थोड़ा बच के रहना चाहिए, कहीं तुम हर्ट ना हो जाओ। इस बात से दोयोन समझ चुका था कि फाउंडेशन के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स मिस्टर हान ने खुद ही बनाया है। फिर अगले सीन में जब वांसू जॉगिंग पर आई थी तो वो दोयोन से पूछती है, क्या तुम श्योर हो कि जिस इंसान ने तुम्हारे फ्रेंड को मारा है उसी ने मुझ पर अटैक किया था? दोयोन पूछता है, क्या तुम्हें मुझ पर शक हो रहा है? वांसू कहती है, मुझे वो डॉक्यूमेंट्स वापस कर दो। दोयोन कहता है, मैं ऐसा नहीं कर सकता हूँ। तो वांसू कहती है, मैंने मीरान को बता दिया है कि तुम ही वो डॉक्यूमेंट्स लेकर गए हो, उसे तुम पर ही शक हो रहा है। उन्हें ऐसा लग रहा है कि मेरा भाई इसीलिए अरेस्ट हुआ क्योंकि तुमने वो डॉक्यूमेंट जाकर प्रोसिक्यूशन वालों को दे दिए। दोयोन कहता है, तुम जानती हो कि ये सच नहीं है, मैंने उस डॉक्यूमेंट को अच्छे से चेक किया, तुमने जो सोचा था वैसा वहाँ पर कुछ भी नहीं है। तुमने कहा था कि मीरान और मिस्टर हान ने वो डॉक्यूमेंट इसीलिए बनाया ताकि सारा इल्ज़ाम तुम पर और तुम्हारे भाई पर आ जाए, लेकिन ये पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि उन डॉक्यूमेंट्स पर ना तुम्हारा नाम है ना तुम्हारे भाई का नाम है, बल्कि वहाँ पर मीरान का नाम है। वो सारे फंड्स मीरान ही मैनेज कर रही है। इसका रीजन मुझे अभी तक समझ नहीं आया। वांसू कहती है, मैंने उन्हें बता दिया है कि मैंने ही तुमसे वो डॉक्यूमेंट चोरी करने के लिए कहा था। ये सुनकर दोयोन उस पर बहुत गुस्सा करता है, कहता है, मैंने तुमसे कहा था ऐसा कुछ भी मत करना, जब तक वो डॉक्यूमेंट्स मेरे पास है वो लोग मेरा कुछ बिगाड़ नहीं सकते। वांसू कहती है, ये सच नहीं है, वो लोग अभी भी तुम्हें मार सकते हैं, इसीलिए वो डॉक्यूमेंट मुझे वापस कर दो। दोयोन कहता है, हम पता लगा सकते हैं कि उन अटैक्स के पीछे कौन था, हमें उन डॉक्यूमेंट्स की जरूरत है ताकि हम उनके अगेंस्ट फाइट बैक कर सके। बस एक बार मुझ पर भरोसा करो। जिस दिन वो कार एक्सप्लोड हुआ था उस दिन मैंने ये बात ठान ली थी कि मैं तुम्हें उस नरक से निकाल के ही रहूँगा, मैं तुम्हें किसी भी हालत में प्रोटेक्ट करूँगा। फिर अगले सीन में हम देखते हैं वांसू के भाई के अरेस्ट होने वाली न्यूज मीडिया में हर जगह लीक हो जाती है। ये सब देखकर मीरान को बहुत गुस्सा आता है। पता चलता है कि ये न्यूज तेरा और उसकी मॉम ने लीक की थी ताकि वो वांसू का नाम खराब कर सके। फिर अगले सीन में मिस्टर हान वांसू के भाई से मिलने आता है। मिस्टर हान उससे पूछता है, कमिश्नर को रिश्वत देने वाली बात, उसका एविडेंस तुमने कहाँ रखा है? वांसू का भाई कहता है, मैं तुम्हें वो एविडेंस दे दूंगा, लेकिन सबसे पहले मुझे यहाँ से रिलीज करवाओ। फिर वांसू का भाई पूछता है, क्या मीरान को पता है कि योंगमिन ने ही प्रोसिक्यूशन वालों को टिप दी थी, इस वजह से मैं यहाँ पर बैठा हूँ। तो मिस्टर हान कहता है, मैंने तुमसे कहा ना, ये काम योंगमिन का नहीं है, बल्कि ये काम दोयुन का है। ये सुनकर वांसू का भाई हंसते हुए कहता है, ये काम दोयुन का नहीं है, क्योंकि प्रोसिक्यूशन वालों को डॉक्यूमेंट्स के बारे में कुछ पता ही नहीं है, उन्हें स्लश फंड के बारे में कुछ पता ही नहीं है, उन्हें तो बस कुछ पैसों की टिप मिली थी, तो फिर ये काम दोयुन का कैसे हो सकता है। हान उससे कहता है, तुम्हें इन सब में इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए। तो वांसू का भाई कहता है, मैं इन सब में इन्वॉल्व होना भी नहीं चाहता, तुम बस मुझे यहाँ से रिलीज करवाओ। फिर वो मीरान को आकर बताता है कि मैं वांसू के भाई को वहाँ से रिलीज करवाने वाला हूँ, लेकिन जैसे ये न्यूज मीडिया में आएगी तो हमें उस न्यूज को कवर करने के लिए कोई बहुत बड़ी न्यूज चाहिए होगी। मीरान पूछती है, तुम करना क्या चाहते हो? हान कहता है, हमें कुछ ऐसा करना होगा कि वांसू खुद ही उस फाउंडेशन से रिजाइन कर दे। ये करने का एक अच्छा तरीका है, हमें सबके सामने एक्सपोज कर देना चाहिए कि उसका और दोयुन का अफेयर चल रहा है। अगर ये न्यूज बाहर आ गई तो फिर वांसू का रेपुटेशन अपने आप ही गिर जाएगा और उसे फाउंडेशन से रिजाइन करना ही पड़ेगा। यही सब डिसाइड करके मीरान उससे कहती है, तुम्हें तुरंत बुसान जाना होगा, वहाँ पर जो हमारा रिजॉर्ट है कल उसकी एनिवर्सरी है, तुम्हें वहाँ किम के साथ जाना चाहिए, तुम दोनों के साथ पहले निकल जाओ, किम बाद में आ जाएगा, उसका यहाँ पर कुछ पेपर वर्क का काम बचा है। फिर अगले सीन में मिस्टर हान किसी से मिलने के लिए आया था। यहाँ से हमें फ्लैशबैक का एक सीन दिखाया जाता है जहाँ पर चेयरमैन उससे कहता है, मैंने पहले अपना विल बना के रख लिया है, चाहे वो जिंदा रहे या ना रहे, उसका ये विल उसके सेवेंटियथ बर्थडे पर एग्जीक्यूट होगा। मिस्टर हान पूछते हैं, आप यूएस क्यों गए थे? तो चेयरमैन कहता है, मुझे लगता नहीं कोरिया में ऐसा कोई भी लॉ फर्म है जहाँ तक तुम्हारी पहुंच नहीं है, मुझे अपना विल सीक्रेट रखना था, इसीलिए मैं यूएस गया था वहाँ के लॉयर से मिलने। तो हान कहता है, इसका मतलब आपके विल के बारे में किसी को भी नहीं पता? चेयरमैन कहता है, तुम सही बोल रहे हो, इसका रीजन तुम्हें पता होगा कि आखिर मुझे ऐसा क्यों करना पड़ा। यहाँ से सीन आ जाता है प्रेजेंट में, जहाँ पर वो किसी लॉयर से मिलने आया था। लॉयर पूछती है, तुमने मुझे यहाँ पर मिलने क्यों बुलाया है? वैसे भी अगले महीने चेयरमैन के विल के बारे में सबको पता चली जाएगा। मिस्टर हान उसे बहुत सारे पैसे ऑफर करता है और कहता है, बदले में तुम मुझे ये बताओ कि आखिर उस विल में लिखा क्या है। लॉयर कहती है, तुम चाहे मुझे कितने भी पैसे दे दो, लेकिन मैं ये काम नहीं करूंगी। इस तरफ जून योंगमिन को बताती है, उसके डैड इन्वेस्टमेंट करने के लिए मान गए हैं। ये सुनकर वो बहुत खुश हो जाता है। योंगमिन कहता है, मुझे वो फाउंडेशन नहीं चाहिए, बल्कि मुझे हवाईन ग्रुप का हेड ऑफिस चाहिए। फिर अगले सीन में हम मीरान को देखते हैं जो अपना कोई थेरेपी करवा रही थी। एक डॉक्टर उसके लिए कोई इंजेक्शन लेकर आई थी। कहती है, इससे तुम्हें बहुत फायदा मिलेगा, लेकिन ये थोड़ा महंगा है। मीरान कहती है, तुम पैसे की फिक्र मत करो, मेरे पास बहुत पैसे हैं। इस तरफ वांसो और दोयो निकल चुके थे। उसने काफी टाइम से एंजॉय नहीं किया था, इसीलिए वो उसे एक जगह पर लेकर आता है। कहता है, तुम यहाँ पर चैन की सांस ले सकती हो। कहीं ना कहीं वांसू उसे पसंद करने लग गई थी। थोड़ी दूरी पर हम जिन को देखते हैं जो उन दोनों के पिक्चर्स क्लिक कर रही थी। ऐसा करने के लिए उसे मिस्टर हान ने कहा था ताकि सबको ऐसा लगे कि उन दोनों के बीच में अफेयर चल रहा है। साथ ही में वो कहता है, तुम्हें वांसू को मारना होगा और देखकर ऐसा लगना चाहिए कि उसे दोयों ने ही मारा हो। वो दोनों बुसान पहुंच चुके थे। वांसू को ये बताया जाता है कि किम वहाँ पर आज नहीं आएगा, बल्कि वो कल पहुंचेगा। होटल के बाहर हम जिन को देखते हैं जो उन दोनों पे नजर रख रही थी। दोयों के वहाँ से निकलते वो वांसू के रूम में घुस जाती है। वांसू जैसे ही बाथरूम से निकलती है, इतने में जिन उस पर अटैक कर देती है। इतने में दोयों समझ जाता है कि अंदर कोई है। वांसू खुद को बचाने की पूरी कोशिश कर रही थी, तभी जिन अपना नाइफ दूर से फेंक कर मारती है, लेकिन इतने में दोयोन आकर उसे बचा लेता है और वो नाइफ सीधा जाकर दीवार पे लगती है। दोयोन उसे कहता है, तुम विंडो के थ्रू यहाँ से भागने की कोशिश करो, मैं यहाँ का सब कुछ संभाल लूंगा। दोयोन को मारना उसके लिए इतना इजी नहीं था क्योंकि वो बहुत अच्छा फाइटर था। उन दोनों के बीच में काफी देर तक लड़ाई होती है। वो उसका चेहरा देखने की पूरी कोशिश कर रहा था। इसी बीच मौका पाकर वो उस पर अटैक कर देती है।
रूम में आने पर वांसू वहाँ पर नहीं थी। इस तरफ़ मिस्टर हान योंगमिन से कहता है, तुम चुपचाप फाउंडेशन को एक्सेप्ट कर लो, यही तुम्हारे लिए अच्छा रहेगा। योंगमिन कहता है, मुझे वो फाउंडेशन नहीं चाहिए, बल्कि मुझे पूरा हवाइन ग्रुप चाहिए। दूसरी तरफ़ वांसू एक शिप में आके छुपी हुई थी, लेकिन तभी जिन उसे देख लेती है। वो उसे उठाकर टेबल पे फेंक देती है, जिससे वो वहीं पर बेहोश हो गई थी। लेकिन इसके पहले कि वो उसे मारती, तभी दोयोन वहाँ पर पहुँच जाता है। और इसी सीन के साथ एपिसोड सेवन यहीं पर खत्म होता है। अगर आप लोगों को मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching.